नमास्कार दोस्तों, 22 ओक्टूबर साल 2008, इंडिया के दुआरा चंद्रियान 1 मिशन लॉंच किया जाता है। चांद पर पहुँचकर ये स्पेस्क्राफ्ट कुछ ऐसी चीज की घोज करता है, इसको लेकर दुनिया भर में हेड्लाइन्स चप जाती है। Water on the Moon चंद्रियान 1 पहली बार इसका ठोस सबूत लाता है दुनिया के सामने कि चांद पर पानी मौजूद है। लेकिन आज दुनिया की नजर है इंडिया के चंद्रियान 3 मिशन पर आखिर कौन सी नहीं खोट चंद्रियान 3 का मिशन करेगा, पर चंद्रियान 2 का मिशन क्यूं फेल हो गया था? आईए जानते हैं आज के इस वीडियो में। India is on its way back to the Moon The historic mission to the Moon and the launch of India's Chandrayaan 3 spacecraft India is literally shooting for the Moon Chandrayaan 3 mission aims to touchdown on the Moon's largely unexplored South Pole Moon missions यानी चांद पर भेजे जाने वाले missions पांच-छे अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं सब 1950s में पहली बार था जब इनसानों ने चांद पर mission भेजने शुरू किये थे और तब से लेकर अब तक technology जैसे ऐसे improve होती गई है इन missions की complexity भी उतनी ही बढ़ती गई है सबसे पहले सबसे simple type के mission होते हैं fly-by missions इसमें एक spacecraft को भेजा जाता है space में जो चांद के पास से गुजरे यानि चांद के चारों और ये गोल-गोल नहीं गुमे बलकि चांद के पास से उड़कर ये बगल से निकल जाए सबसे पहला successful fly-by mission Soviet Union के द्वारा लॉंच किया गया था January 1959 में जब इनका spacecraft Luna 1 चांद के बगल से गुजरा था इसके दो महीने बाद America ने अपना पहला successful fly-by mission लॉंच किया March 1959 में जिसका नाम था Pioneer 4 इनका मकसद था दूर से ही चांद को study करना October 1959 में जब Soviet Union Luna 3 लॉंच करता है तब हमें पहली बार चांद की एक photo देखने को मिलती है करीब से स्क्रीन पर देख सकते हैं आप ये पहली photo moon की दूसरी side की ली गई थी जो dark side होती है moon की जो धर्ती से हमें normally कभी दिखती नहीं आज के दिन fly-by missions तभी किये जाते हैं जब किसी और mission के रास्ते में चांद दिख रहा हूँ लेकिन चांद को ही अगर specially जाचना है तो आती है अगली category missions की जिनहें orbiter missions बुलाया जाता है इसमें spacecrafts चांद के पास आकर चांद के orbit में गोल गोल चक्कर लगाते हैं इसे lunar orbit कहा जाता है और यहां से यह चांद के surface और atmosphere को study करते हैं तिल डेट 40 से ज्यादा successful orbiter missions हो चुके हैं और आज के दिन तक यह most common moon mission का टाइप है सबसे पहला successful orbiter mission किया गया था एक बार फिर से Soviet Union के द्वारा lunar 10 साल 1966 में इसके बाद आती है अगली category impact missions की यह missions orbiter missions का ही एक extension होते हैं यहां main spacecraft चांद के round orbit करते रहता है लेकिन उस spacecraft से एक हिस्सा detach होकर चांद पर जाकर crash land करता है क्योंकि crash landing के वक्त यह moon से impact कर रहा है इसलिए इन missions को impact missions बुलाए जाता है आप पूछोगे यह crash land कराने का क्या तुख बना इसका जवाब बड़ा simple है crash landing करने तक का जो समय जब वो चांद के करीब करीब आए जा रहा है उसी समय में काफी सारी instrument की readings ली जा सकती है इसलिए impact missions भी काफी useful होते हैं चंद्रियान 1 हमारा एक impact mission था जो हिस्सा spacecraft का अलग होकर चांद पर जाकर crash landing करता है उसे moon impact probe कहा जाता है चंद्रियान 1 के moon impact probe में एक instrument लगा था चंद्रा's Altitudinal Composition Explorer शोट में इसे chase कहा जाता था ये एक mass spectrometer था जो हर 4 second में readings लेता रहता था जैसे ऐसे ये चांद के करीब आ रहा था crash land करने के लिए और इसी instrument की मदद से हमें पता चला कि चांद की atmosphere में पानी मौजूद है ये moon impact probe crash करता है Shackleton crater पर जाकर चांद पर ये एक crater है जो चुना गया था और जो point of impact है उसे नाम दिया गया जवाहर point चंद्रियान 1 में एक orbiter भी था जो अपना orbiter mission अलग से कर रहा था obviously orbiter के बिना moon impact probe launch भी नहीं किया जा सकता इस orbiter में NASA का एक instrument लगा हुआ था moon mineralogy mapper M3 जब moon impact probe जाकर crash land किया चांद पर तो चांद पर मौजूद कुछ मिट्टी हवा में उड़ी उस मिट्टी को उस lunar soil को analyze किया इस instrument ने और इसी analysis के बाद confirm हुआ कि चांद की मिट्टी में भी पानी मौजूद है चौथी category आती है moon missions की lander missions यहाँ पर spacecraft के एक हिस्से को चांद पर भेजा जाता है soft landing करने के लिए crash नहीं करना, आराम से उतारना है ताकि चांद पर land कर सके कोई हिस्सा spacecraft का जो हिस्सा land करता है उसे usually lander कहा जाता है यह करना बहुत बहुत complicated चीज है और जब America और Soviet Union ने पहली बार try करी यह करने की तो पहले 15 attempts में वो fail रहे 15 attempts माईने रखता है साल 1966 में पहला successful attempt किया जाता है एक बार फिर से Soviet Union के द्वारा इनके Luna 9 मिशन के द्वारा दुनिया की पहली successful landing थी है मून पर और इसी spacecraft ने पहली photo भी खीची चांद के surface की यह photo कुछ ऐसी दिखती है ज्यादा high quality photo expect मत करो यह 1966 की बात है वैसे space के videos देखकर दोस्तों अगर आपको interest आता है इसी field में अपना career बनाने में aerospace और rocket science लेकिन आप जानते नहीं कि exactly यह कैसे किया जाए क्या इंडिया में पढ़ाई की जाए या abroad को university धुनि जाए कौन सी universities और colleges सबसे ज़्यादा suitable रहेंगी उनमें कौन से programs आपको इस career path पर ले जा सकते हैं इन सवालों के जवाब के लिए एक बड़ा ही simple solution है chat GPT किसी महंगे career counselor के पास जाने की जगह हैं जो की अकसर वैसे भी आपके parents की बातों से बहुत influence रहते हैं आप chat GPT को ही अपना career counselor बना सकते हो आप इससे इंडिया की नहीं बलकि दुनिया भर की universities को लेकर सवाल पूछ सकते हो scholarships धूंड सकते हो बाहर पढ़ने जाना है तो quality of life के basis पर शेहरों को धूंड सकते हो ये सब कैसे करना है मैंने detail में explain किया है master chat GPT के student special course में जो मेरा full chat GPT course है उसमें student का chapter आप इस student special edition में अलग से खरीद सकते हैं एक बहुत ही affordable price पर और आप में से पहले 400 लोग जो इसे खरीदेंगे उन्हें और additional 42% discount मिलेगा अगर आप coupon code moon42 use करेंगे तो course का link इस QR code को scan करके मिल जाएगा और नीचे description में भी है और जो लोग आप में इसे full course खरीदना चाहते हैं उसका link इस वाले QR code में है और ये भी description में मिल जाएगा धेरो लोग जिन्होंने इस course को अभी तक लिया है उन्हें बहुत पसंद आया और बहुत useful लगाया उनके reviews यहां आप देख सकते हैं जल्दी से जाकर आप भी इसे join कर सकते हैं अब topic पर वापस आते हैं आम तोर पर ये जो landers होते हैं ये काफी bulky होते हैं बहुत ही heavy और बड़े बड़े होते हैं तो ये चांद पर land करके बस रुख जाते हैं वही पर हिलते नहीं उसके बाद अगर वहाँ चांद की ऊपर जा कर surface पर move कर पाएं रोवर्स की मदद से direct contact बनाय जा सकता है चांद के surface पर पहला successful rover चांद पर भेजा गया था November 1970 में और guess कर सकते हो कौन सा देश था यहां पर एक बार फिर से Soviet Union इसके बाद आखरी category होती है moon missions की human missions जहां पर इंसानों को lander में बिठाकर चांद पर उतारा जा आता है और rover की जगहें इनसान अपने पैरों का इस्तिमाल करके चांद की जमीन पर कदम रखते हैं यह एक ऐसी चीज थी जो अमेरिका ने Soviet Union से पहले कर ली 1969 में जब Neil Armstrong ने पहली बार चांद पर कदम रखा नासा के दौरा आखरी human moon mission भेजा गया था साल 1972 में तो तब से ले rover mission पहले human mission के बाद किया गया ऐसे कैसे ऐसा इसलिए क्योंकि एक human mission के लिए एक soft landing करानी काफी थी लेकिन rover mission के लिए नई technology की जरूवत थी जिससे एक rover को develop किया जा सके और ये Neil Armstrong के कदम रखने के एक साल बाद ही हो पाया चंद्रियान 2 का mission यहाँ पर एक rover mission के तौर पर plan किया गया था अगर वो mission as पर plan जाता तो विकरम lander को चान पर soft landing करनी थी और उसके अंदर प्रग्यान नाम का एक rover होता जो चान पर उतर था लेकिन unfortunately ऐसा हुआ नहीं लेकिन 6 September 2019 चंद्रियान 2 का विकरम lander जब उतर रहा था soft landing की तयारी कर रहा था वो अचानक से जाकर crash land कर जाता है November 2019 में निकली failure committee report के मुताबिक ये accident एक software glitch की वज़े से हुआ था लेकिन ISRO ने कभी इस report को public नहीं किया और इस चीज़ को लेकर ISRO को काफी criticize भी किया गया था क्योंकि उस point of time तर इस रो बहुत ही highly transparent रहा था सब successful हुआ कब क्या नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ कई महीनों तक ISRO ने ये भी claim किया था कि जो lander है वो intact है तूटा नहीं है बस moon पर tilt होकर गिरा हुआ है लेकिन finally जब pressure बढ़ा तो 1st January 2020 में जाकर ISRO के chief ने आकर admit कि lander actually में crash करके चकना चूर हो चुका है ISRO के mission control center पर screens ने दिखाया कि Vikram lander जब उतर रहा था तो वो अपने रास्ते से भटक जाता है जब वो करीब 2 km उपर था surface से जब वो करीब 335 मीटर उपर था surface से ISRO contact loose कर जाता है plan के according 400 मीटर उपर पहुँचने तक Vikram को अपनी almost सारी velocity खो देनी थी लेकिन 1 km की height तक भी Vikram की vertical velocity 212 km per hour थी और horizontal velocity 173 km per hour ISRO के अब जो current chief है S. Somnath वो बताते हैं कि Vikram के engine में problem थी असल में total 5 engines में से एक thrust थोड़ा ज्यादा था जिसके कारण Vikram unstable हो गया असल में Vikram को actually photos लेकर decide करना था कि actual landing spot क्या होगा लेकिन photos लेने के लिए कभी वो stable हो ही नहीं पाया जब उसने अपनी direction correct करने की कोशिश करी तो thrusters के mis alignment की वज़े से वो तेज-ज़ घूमने लग गया और यहां Vikram के software में भी एक limit लगाई गई थी कि वो कितना तेज गूम सकता है तो यह सारी problems accumulate हुई और इसी की वज़े से ultimately जाकर Vikram crash land कर गया हम अभी इतना ही जानते हैं अब चंद्रयान 3 की बात करी जाये तो उसे launch किया गया है उसी objective को पूरा करने के लिए जो objective चंद्रयान 2 नहीं कर पाया पूरा कुछ गलती होने की गुंजाइश कम रखने के लिए काफी सारी modifications करी गई है पहले तो जो landing area है उसे और बड़ा कर दिया गया है जहां चंद्रयान 2 के लिए 500 बाइ 500 मीटर का patch था वहीं इस बार चंद्रयान 3 एक 4 किलोमेटर बाइ 2.4 किलोमेटर के area में कहीं भी land कर सकता है ये पिछली बारी से almost 40 गुना बड़ा area है दूसरा चंद्रयान 3 में मौझूद विक्रम lander को इस बारी ज्यादा fuel दिया गया है ताकि वो ज्यादा देर तक हवा में रह पाए और सही landing site धून पाए तीसरा software upgrades किये गए हैं ताकि विक्रम ज्यादा तेजी से घूम पाए अगर जरुवत पड़े तो और चौथा इस बारी विक्रम को सिरफ photos पर dependent नहीं होना पड़ेगा landing करने के लिए चंद्रियान 2 का जो mission था उसे आधा success बताया जाता है आधा success इसलिए क्योंकि चंद्रियान 2 में जो भेजा गया orbiter था वो अभी भी काम कर रहा है इन फैक्ट आज के दिन तक वो चांद के round गोल गोल घूम के orbit कर रहा है चंद्रियान 2 के इस orbiter ने जो high resolution images ली है उन्हें इस नए विक्रम में feed किया गया है ताकि इसकी landing की जगे साई से decide करी जा सके और विक्रम lander का जो design है चंद्रियान 3 में वो more or less same है चंद्रियान 2 से लेकिन थोड़ी बहुत modifications करी गई है जैसे कि इसके जो pair है वो और मजबूत बनाए गए है और ज्यादा solar cells लगाए गए है इस पर और sensor जो है वो improve किये गए है चंद्रियान 2 की तरह है चंद्रियान 3 का भी mission objective वही है चांद के south pole पर land करना और एक rover उतारना अब जो landing की site है वो 70 degrees south है जहाँ पर कई सारे craters मौजूद हैं जो हमेशा shade में रहते हैं वहाँ पर कभी कोई धूप नहीं पड़ती और इसलिए माना जाता है कि उन craters के अंदर कुछ बर्फ मौजूद हो सकती है यह mention करना जरूरी है कि जब rover उतारा जाएगा चंदरियान 3 के दोरा चांद पर तो उसे सिरफ एक lunar day का समय मिलेगा अपने scientific experiments कंड़क्ट करने के लिए एक lunar day धर्ती के करीब एक महीने जितना होता है मतलब दो हफते का दिन और दो हफते रात समझ लो तो उससाब से जब moon पर landing का समय आएगा 23rd और 24th August के round expect किया जा रहा है कि यह चांद पर land करेगा और तब से सिरफ 14 दिन का ही समय मिलेगा rover को सारी information लेने के लिए क्योंकि चंद्रियान 3 में मौझूद जो instruments हैं वो lunar nights के लिए नहीं बने जब चांद पर रात होती है तो temperature बहुत बहुत नीचे गिर जाता है minus 232 degree Celsius तक temperature नीचे जा सकता है तो इतनी थंड में कोई instruments काम नहीं करेंगा इसलिए हमारे इसरो के चीफ ने भी कहा है कि हम चाहते हैं कि इसकी landing तब हो जब चांद पर सूरज निकल रहा हो तब से लेकर हमें फिर 14-15 दिन का समय मिलेगा काम करने के लिए और अगर landing 23-24 August के round नहीं हो पाई तो हम एक और महीना वेट करेंगे और इसे September में land करवाएंगे instruments की बात करी जाए तो विक्रम lander का वजन है करीब 1750 किलो और rover का वजन है करीब 26 किलो rover का नाम एक बार फिर से प्रज्यान ही रखा गया है टोटल में तीन modules लगे हैं चंद्रयान 3 में एक lander module, एक rover module और एक propulsion module lander और rover का मकसद तो आप जानते ही है propulsion module का यहाँ पर मकसद है चंद्रयान को धर्ती के orbit से बाहर निकालना और चांद की तरफ भेजना इस propulsion module की मदद से ही यह lander और rover पहले चांद के orbit में आएंगे और जब यह 100 km के radius में आ गए तब उन्हें landing के लिए उतारा जाएगा इस mission में कोई orbiter module नहीं है क्योंकि चंद्रयान 2 का orbiter अभी भी काम कर रहा है और उसे ही दुबारा से use किया जाएगा लेकिन propulsion module जो है वो भी चांद के राओं 3-6 महीने तक चक कर गोल गोल लगाते रहेगा मून के orbit महीं रहेगा उसका भी यहाँ पर इस्तिमाल किया जाएगा communication purposes के लिए और बाकी और readings लेने के लिए इस propulsion module में एक instrument लगा है spectropolarimetry of habitable planet earth इसका short form shape यह छोटे-छोटे exoplanets की खोच करेगा space में Vikram Lander और प्रग्यान rover पर लगे हुए instruments की बात करी जाए तो वो भी बड़े interesting है प्रग्यान पर दो instruments लगे हैं LIBS और APXS LIBS का full form है laser induced breakdown spectroscope यह चांद की मिट्टी का chemical composition analyze करेगा कि कौन-कौन से minerals चांद की मिट्टी में पाए जाते हैं और दूसरा APXS का full form है alpha particle x-ray spectrometer यह चांद पर मौझूद पत्थरों के लिए यही करेगा जब प्रग्यान यह काम करेगा तो Vikram Lander उसकी कुछ photos भी खीचरा होगा और यह photos हमें जल्द ही देखने को मिल सकती है अगर सब कुछ सही जाता है plan के according जाता है तो जो कि मैं उमीद करता हूँ सब कुछ सही जाए Vikram Lander पर खुद चार instruments लगे होगे हैं पहला है rambah इसका full form है radio anatomy of moon bound hypersensitive ionosphere and atmosphere यह laser beam के जरीए चांद पर मौझूद कुछ छोटे-मोटे पथरों को पिंगलाने की कुशिश करेगा और जो gas उससे release होगी उसे analyze करेगा दूसरा है chaste full form chandra surface thermophysical experiment यह thermal properties measure करेगा कितना तापमान है south pole में moon के तीसरा है ilsa the instrument for lunar seismic activity यह measure करेगा कि moon पर कितने earthquakes होते हैं उन्हें earthquakes नहीं कहा जाएगा वैसे moon quakes कहा जाएगा इससे हम चांद के अंदर की crust और mantle structure को भी समझ पाएंगे और चौथा instrument यहाँ पर NASA की देन है LRA Laser Retro Reflectors Array यह laser के जरीए धरती से signals bounce करेगा इसकी मदद से scientists exact distance पता कर पाएंगे कि Vikram Lander कहाँ पर land किया है और चांद की range किया है क्योंकि पाँच और ऐसे Retro Reflectors और चांद पर मौझूद है तो exact distances पता लग पाएंगे में चांद पर तो propulsion module के instruments को include करके total में 7 instruments लगे होए हैं चंदरियान 3 में इन 7 instruments को 7 payloads भी कह सकते हो payload शब्द अकसर इन के लिए यूज किया जाता है लेकिन scientific experiments के इलावा यहाँ पर pride का भी सवाल है अगर ये mission successful रहता है तो ये इंडिया के लिए एक बहुत बड़ी जीत होगी इंडिया चौथा देश बन जाएगा Soviet Union, America और China के बाद चांद पर soft landing करने वाला ये चीज वैसे 2019 में ही हो जानी थी अगर चंदरियान 2 का वो वाला हिस्सा mission का फेलना होता तो वैसे चंदरियान 1 का जो impact mission था उसकी मदद से इंडिया उल्यडी पांचवा देश बन गया था चांद के surface को touch करने वाला Soviet Union, America, Japan, European Space Agency यानी यूरोप के बाद तब से लेकर अब तक चार और देश इस चीज को अचीव कर चुके हैं चाइना, इसराइल, लकसंबर्ग और United Arab Emirates इन देशों नहीं किया 2009, 2019, मार्च 2022 और दिसेंबर 2022 में respectively चंद्रियान 3 के बाद हमारी Indian Space Agency का अगला बड़ा प्लान है गगन यान एक spacecraft डेवलप करना जिससे Indian astronauts को और्बिट में ले जाये जा सके ओरिजिनल ये प्लान किया गया था कि 2022 में ही हो जाएगा लेकिन इस mission में काफी delays देखने को मिले हैं अब expect किया जा रहा है 2025 में से किया जाएगा Moon missions की बात करी जाए तो रशिया का जो Luna 25 है वो अभी कुछ दिन पहले ही launch हुआ है और latest update ये है कि ये crash हो चुगा है मून पर तो ये वाला mission फेल रहा रशिया की तरफ से अमेरिका का Artemis 2 भी planned है नवेंबर 2024 में जब इनसानों को Moon के पास orbit करने के लिए भीजा जाएगा वो लोग जो इसमें जाएगे वो अभी तक का furthest distance travel करेंगे और आने वाले सालों में चाइना भी plan कर रहा है चांद पर astronauts भेजने के अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और आपको space में दिल्चस्पी है तो यहाँ क्लिक करके मेरे सारे space related videos की playlist आप देख सकते हैं आने कई वीडियो बनाए हैं Apollo 11, Black Holes, Warm Holes, Apollo 13 courses का link नीचे description में मिल जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद